10th मतलब एवरीवन, this is Shobhit Nirwan और आज की इस वीडियो में हम आप सभी का दसवीं कक्षा में ऑफिशियली स्वागत करते हैं। हमारी इस फैमिली में आप सभी का स्वागत करते हैं। एक ऐसी क्लास जिसमें आप पहली बार बोर्ड का एग्जाम दे रहे होगे, एक दूसरे सेंटर पे जाके आप एग्जाम दे रहे होगे, आपका पेपर भी बाहर से बन के आएगा, आपकी चेकिंग भी बाहर होगी, आपकी चेकिंग हार्ड भी होगी, मार्क्स भी कट सकते हैं, आप फेल भी हो सकते। मजाक कर रहा हूं, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। मार्क माय वर्ड्स, दसवीं कक्षा आपकी लाइफ की सबसे मेमोरेबल क्लास होने वाली है, जिसमें आप दिल लगाओगे भी और दिल तोड़वाओगे भी। अरे पढ़ाई से यार कहां सोच रहे हो, सीधा मुद्दे पे आते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप दसवीं कक्षा में एक महारत हासिल कर सकते हो। क्या भैया नौवीं से थोड़ी अलग होती है? क्या हमें किसी और तरीके से पढ़ना होगा? भैया मैंने सीनियर से सुना है ये कुछ प्रीवियस ईयर पेपर होते हैं, इसका मतलब क्या होता है? भैया ये नोट्स भी बनाने होते हैं क्या? भैया ये सैंपल पेपर क्या होते हैं? ये क्वेश्चन बैंक्स क्या होता है? और आर डी शर्मा भी करनी पड़ेगी क्या? भैया आर एस अग्रवाल भी करनी पड़ेगी? भैया रिफ्रेशर भी लेनी पड़ेगी? ये सारी चीजें आज इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूं, बिल्कुल बेसिक से बिल्कुल एडवांस लेवल तक कैसे हम एक बड़ा स्कोर। अब जब मैं बड़े स्कोर की बात कर रहा हूं, अभी इसी मोमेंट पे आप सभी के सामने ना एक पेपर आ जाना चाहिए और उस पेपर पे ना पेन से लिख लो कि मैं इस साल इतना स्कोर करूंगा, बड़ा स्कोर। आपके कितने भी आए हो आज तक कुछ फर्क नहीं पड़ता, इस साल आप 95 से ऊपर परसेंटेज लेके आ सकते हो। लिखना पड़ेगा, एक पेपर लेके ना उसके सामने लिख दो उस पर पेन से कि 95%, 96%, 98% और उसको सामने चिपका दो कि इस साल मैं लेके आऊंगा चाहे कुछ भी हो जाए। लाखों बच्चे लेके आए हैं, क्लोज टू 2 मिलियन हम पहुंच चुके हैं, 20 लाख बच्चे मैंने पिछले 3 से 4 साल में पढ़ाए हैं, पिछले 3 से 4 साल में हमारे चैनल से गुजरे हैं। मैंने ऐसे ऐसे बच्चे देखे हैं जिनके यार 40%, 60%, 80% आए थे, उन्होंने भी इतना अच्छा ड्रास्टिक चेंज लाए हैं अपनी 10वीं में। आप भी ला सकते हो, ठीक है। अब ये कितनी 3 दिन पहले, 2 दिन पहले की वीडियो है जिसमें मैं सोशल साइंस के एग्जाम के जो आपके सीनियर्स हैं उनके एग्जाम के बाद बच्चों से मिलने गया हूं। ऐसे ही हर एग्जाम में मैं मिलने जाता हूं, आपसे भी मिलने आऊंगा जब आप अपना बोर्ड का एग्जाम दे रहे होगे। और बच्चे बहुत खुश हैं, बहुत अच्छा स्कोर करके आ रहे हैं, बहुत आसान पेपर आता है। तो इसलिए स्कोर के लिए हमें एक बड़ा गोल रखना है। एक बड़ा गोल अगर हम रखेंगे तब हम अच्छा अचीव कर पाएंगे। कैसे उसको अचीव करना है वो मैं बताऊंगा, ठीक है। बिल्कुल शुरुआत से लेकर एंड तक मैं बता रहा हूं, पूरे साल मेरे साथ बने रहना है, बस एक शर्त रहेगी। ये सारे बच्चे मेरे साथ पूरे साल बने रहे थे, हर मोमेंट पे मैंने इनको गाइड करा था, आपको भी गाइड करूंगा, ये आपके भैया का वादा है। शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो की। सबसे पहला सवाल जो आप सभी की स्क्रीन पे आने वाला है वो है, भैया नाइन्थ से कितनी टफ होगी हमारी टेंथ? बहुत आसान है, बहुत आसान है, इतनी आसान है। मैं आपको स्टोरी बताता हूँ एक। आ, मेरे ना, मैं सिक्स्थ में मैंने स्कूल अपना चेंज करा था और सिक्स्थ के बाद मेरे अंदर जोश आया कि मैं अब अच्छा स्कोर करूंगा। और उस समय हमारा सीजीपीए सिस्टम होता था कि भाई वन से लेके टेन तक सीजीपीए होंगी और जिसकी टेन सीजीपीए आई, जिसने टेन सीजीपीए स्कोर करा वो टॉपर है। तो मेरा छठवीं में मेरे अंदर जोश आया, मैंने टेन सीजीपीए स्कोर कर दी। सेवन्थ में मैंने टेन सीजीपीए स्कोर कर दी, एट्थ में मैंने टेन सीजीपीए स्कोर कर दी, नाइन्थ में आके भाई मेरे झटका लगा और नाइन पॉइंट टू या नाइन पॉइंट थ्री पे रह के रुक गई। मैंने कहा यार ये क्या हुआ। फिर उसके बाद मैंने अंदर से एक और आग ली, मैंने कहा यार नाइन्थ में बेकार गया, अब देखना टेंथ में। बहुत गुस्सा आया मेरे को, बहुत मेरे डांट पड़ी, घर पे डांट पड़ी, टीचर से डांट पड़ी कि क्या पढ़ता है, कुछ नहीं पढ़ता, नाइन्थ में इतने कम स्कोर कैसे आ गए तेरे, नाइन्थ तो आसान क्लास। दसवीं में मैंने कहा नहीं, इस आग को लेके जाऊंगा और आग से अच्छा स्कोर करूंगा। टेंथ में वापस मैंने 95 स्कोर करा। इस समय मैं आपको बताता हूँ, मैं खुद अपने बारे में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दूं। मैं इस समय Indian Institute of Information Technology Vadodara में हूँ, इंजीनियरिंग कर रहा हूँ, आईटी ब्रांच से फोर्थ ईयर में इस समय मैं हूँ। तो इसलिए अगर मैं कर सकता हूं तो आप भी कर सकते हो। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? आप आराम से कर सकते हो, बस एक गोल बड़ा लेके हमें चलना है। नाइन्थ से बहुत आसान होने वाली है। नाइन्थ में आप जो जो चीजें कर रहे थे, नाइन्थ और टेंथ में अंतर क्या है मैं आपको बेसिक बेसिक बताता हूं। देखो ध्यान से सुनना मेरी बात, पूरी वीडियो को ना ध्यान से सुनना है, आराम आराम से मैं बता रहा हूँ तो ना ये नहीं भाग दौड़ वाली चीज नहीं कर रहे हम, प्यार प्यार से मैं समझा रहा हूँ कि आज के दिन से कैसे हमें शुरू करना है। नाइन्थ क्लास की अगर मैं बात करूं आपकी, तो नाइन्थ क्लास में ना सबसे बड़ी चीज जो होती है वो होती है कि सब चीज आपके स्कूल के हाथ में होती है कि भाई पेपर भी आपके स्कूल को बनाना है, चेक भी आपके स्कूल के ही टीचर करेंगे और शायद वही टीचर करे जो आपको पढ़ा रही है, शायद वही टीचर जो आपको पढ़ा रहा है वही पेपर बना रहा होगा। तो स्कूल को सब चीज पता होती है कि भाई यहीं से पेपर आना है, यही पेपर में क्वेश्चन डालने हैं। तो आपको क्या करेंगे, जो आपके सब्जेक्ट टीचर हैं वो आपको क्लास नोट्स बनवा रहे होंगे, उसी में से क्लास नोट्स में आप रट लोगे उसको, उसी का आप जाके एग्जाम देके आ जाओगे, बहुत अच्छे नंबर आ जाएंगे। सेम हम चलते हैं सिक्स सेवन एट नाइन टेंथ ऐसे ही चल रहा होता है। दसवीं में क्या होता है ना कि स्कूल्स के हाथ से पूरा का पूरा कंट्रोल हट जाता है। अब कंट्रोल जा रहा है सीबीएसई बोर्ड के हाथ में। तो इस क्लास में ना आपको इन डेप्थ पढ़ाई करनी पड़ेगी। कुछ बड़ी बात नहीं है, आसान होती है। मैं आपको बता देता हूं, आपको अच्छे से एनसीईआरटी पढ़नी होगी, आपको एक एक लाइन पढ़नी होगी, आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस एनालाइज करके उनको करना पड़ेगा, आपको सैंपल पेपर लगाने पड़ेंगे। इतनी बड़ी बात नहीं है, ये दसवीं का बोर्ड हवा बना रखा है, बहुत आसान होता है, मैं आपको बताऊंगा। पर यह है कि हमें ना अच्छे अच्छे से एक अच्छी स्ट्रेटेजी से चलना है जिससे हम अच्छे आराम से जाके शांति से अच्छा स्कोर कर पाए। ये बहुत बड़ा अंतर है। नौवीं में आपके जो क्लास के नोट्स हैं वो आपके टीचर बनवा रहे होंगे, यहाँ पे आपको नोट्स अपने हाथ से बनाना होगा, आपको लेक्चर अपने आप देखने पड़ेंगे, आपको सैंपल पेपर खुद लगाने पड़ेंगे, ये सारी चीजें हैं। हम सब्जेक्ट वाइज इस चीज को डिस्कस कर रहे होंगे। आपका साइंस हो गया, एसएसटी हो गया, मैथ्स हो गया, लैंग्वेज हो गया, कुछ प्रो टिप्स मैं आपको दे रहा हूँ। ये सारी चीज हम हौले हौले आराम आराम से डिस्कस करते हैं अब, ठीक है। एक चीज दिमाग में रखनी है, नाइन से बहुत आसान है, बस इतना ध्यान में रखना। अब भैया ने बोल दिया तो समझ लो। देखो तीन चीजें हैं, जैसे मैं साइंस की बात करूं तो आपका जब भी कोई सब्जेक्ट आप पढ़ रहे होगे ना, तो तीन स्टेप में आप कर रहे होगे। मान लो आपने साइंस का पहला चैप्टर उठाया, आपने एनसीईआरटी नई नहीं लिया, एक कोरी कोरी, और आपने पहला पेज उठाया, पहला पेज उठाते ही आया Chemical Reactions and इक्वेशन, अरे भैया इतना बड़ा चैप्टर, कुछ नहीं आसान है। तो आपका अब ये पहला चैप्टर है, आपको इसको कैसे पढ़ना है वो मैं आपको बताता हूं अभी से। सबसे पहला काम होगा आपका थ्योरी। थ्योरी मतलब इस चैप्टर में जो जो चीजें हैं वो सारी चीजें मैं एक बार पढ़ लूं, किसी टीचर से समझ लूं, कोई वीडियो लेक्चर से समझ लूं। ये होगा आपका पहला काम कि आपने थ्योरी समझ ली। अब आप जब थ्योरी समझ रहे हो, थोड़ा बड़ा चैप्टर है तो ऐसा तो नहीं है एक दिन में हो पाएगा, तो हम शायद पार्ट्स में कर रहे होंगे। तो हमने मान लो एक घंटा पढ़ा, तो एक घंटा जितनी भी हमने थ्योरी कवर करी उसको याद रखने के लिए, उसको बाद में रिवाइज करने के लिए हम कुछ नोट्स बना रहे होंगे, ठीक है। कैसे बनाने हैं, कहाँ से बनाने हैं वो भी बताऊंगा मैं। तो आपने लेक्चर देखा, आपने क्लास में अटेंड करा, कहीं पे भी देखा, साथ में आपने जो जो चीज आपको टीचर पढ़ा रहा है वो आपने नोट्स बनाए। अब आपने उन नोट्स को रिवीजन के लिए यूज करा, जिससे कि आप, भाई आज हम पढ़ रहे हैं, एक साल बाद हमारा एग्जाम है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, उसको रेगुलर रिवाइज करना पड़ेगा, जिससे हम भूले ना। ऐसे बहुत बच्चों के साथ होता है, भैया हमने उस समय चैप्टर पढ़ा था, अब यार एग्जाम है, अब तो याद ही नहीं आ रहा क्या पढ़ा था, तो हम रेगुलर रिवीजन कर रहे होंगे। थ्योरी के लिए अगर मैं साइंस की बात करूं आपकी, तो सबसे पहली चीज जो है, आपके पास दो तीन ऑप्शन है। सबसे पहला ऑप्शन आपका है कि आपका जो स्कूल का टीचर है वो आपको पढ़ा रहा होगा। आप पहले दिन जाओगे, आपका Chemical Reaction and equation heading लिखवाई जाएगी क्लास नोट्स में, ठीक है। आप उसके बाद आपको टीचर पढ़ा रहा होगा और आपको वो चीजें बता रहा होगा, आप उसको नोट कर रहे होगे। तो पहला काम, या तो आप अपने स्कूल के टीचर से समझ सकते हो अच्छी तरह से, या फिर आपके पास दूसरा ऑप्शन है वीडियो लेक्चर देखना। भैया वीडियो लेक्चर कहां से मिलेंगे, यूट्यूब पे सब चीज फ्री में पड़ी हुई है, आपको सब पता है, ठीक है, बहुत अच्छे टीचर्स ने पढ़ा रखा है। तो आपके पास दूसरा ऑप्शन है वीडियो लेक्चर से देखने का। ये सारी चीजें जो है ना, ये सारी आपको पैरेलली लेके चलनी होती है। भाई स्कूल टीचर से बहुत सारी चीजें समझ में आ गई, कुछ नहीं समझ में आया तो हमने वीडियो लेक्चर से देख लिया, और कुछ समझ में नहीं आया तो आप कोई कोचिंग या फिर ट्यूशन वगैरह जाते होगे तो वहां से कर लो। भैया क्या कोचिंग जरूरी है, इसके बारे में बाद में डिस्कस करेंगे। ये तीन ऑप्शन है, या तो आप स्कूल के टीचर से पढ़ोगे थ्योरी, या आप वीडियो लेक्चर से देखोगे, या आप कोचिंग से पढ़ रहे होगे कहीं पे। तो आपने इस तरह से थ्योरी पक्की करी। स्कूल टीचर ही आपको नोट्स बनवा रहा होगा, वीडियो लेक्चर जब आप देख रहे होगे जब आप नोट्स बनाओगे, और कोचिंग से अगर आप पढ़ रहे होगे तो आप नोट्स बनाओगे। एक चीज आपको ध्यान रखनी है कि नोट्स आपके एक्सटेंसिव होने चाहिए। एक्सटेंसिव का मतलब क्या होता है भैया, हम एक बार लेक्चर पढ़ लिया हमने, ठीक है, हमने एक बार थ्योरी में तीन चार पांच घंटे दस घंटे इन्वेस्ट करे, फिर उसके बाद हमने उसके नोट्स बना लिए। अब ऐसा ना हो कि जब हमें नोट्स का रिवीजन करना है तो हमें लेक्चर वापस से देखना पड़े, ऐसा ना हो। समझ में आ रही है मेरी बात? एक बार हमने लेक्चर देख लिया, बहुत बढ़िया है, अब हम सिर्फ थ्योरी जो अपनी है नोट्स से रिवाइज करेंगे, हम बार बार लेक्चर पे नहीं जाएंगे। इस तरह से हमें नोट्स बनाने, हर एक चीज उसमें होनी चाहिए। नोट्स आप अपने आप बनाओ, ठीक है, पूरे यूट्यूब पे पूरे टेंथ क्लास में, ठीक है, पिछले तीन सालों से सबसे बेस्ट नोट्स जो हैं वो हमारा चैनल दे रहा है, फ्री में हम देते हैं बच्चों को। पिछले साल भी हमने बच्चों को दिए थे।
ये आप देख सकते हो यहाँ पे यूज दीज नोट्स, एक पंद्रह लाख बच्चों ने इन नोट्स को डाउनलोड करा है, यूज करा है। ऑलमोस्ट हर एक बच्चा जो दसवीं का एग्जाम देता है वो हमारे नोट्स से पढ़ता है। इस साल भी मैं आपको नोट्स दूंगा, पर अभी नहीं दूंगा, बाद में दूंगा थोड़ा सा। अभी मैं चाहता हूं आप खुद अपने आप सीखो यार, अभी से स्पून फीड वही कर देंगे तो आप सीखोगे कैसे, क्योंकि ग्यारहवीं बारहवीं में आगे तो आपके खुद बनाने होंगे। अभी नहीं दूंगा, अभी आप इनको रेफर कर सकते हो। मैं आपको एक तरीका बताता हूं। आपने थ्योरी पढ़ी, ठीक है, किसी लेक्चर से, आप नोट्स बना रहे हो, आप साथ में क्या करो, मेरे वाले जो नोट्स हैं जो मैंने दे रखे हैं उनको अपने बगल में रख लो कि भाई अगर आपको देखना है किस तरह से नोट्स बनाने हैं, कोई ऐसी चीज आपको लग रही है जो मैंने नोट्स में इंक्लूड करी है और वो टीचर ने नहीं पढ़ाई, वो आप अपने नोट्स में बना लो। फिर जो नोट्स आपके निकल के आएंगे ना वो एक्सटेंसिव नोट्स होंगे, उनको आप आगे तक यूज कर सकते हो। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? जैसे कि अगर मैं बताऊं आपका सबसे पहला चैप्टर है आपका Chemical Reactions and Equation, इसके अगर मैं नोट्स खोलूं, बहुत प्यारे नोट्स बनाए हुए हैं, मजा आ जाएगा पढ़ के। अगर मैं बात करूं तो आपका ये हो गया, इसमें सबसे पहले कुछ हैं आपके जो मैंने टाइप कर रखे हैं, कुछ मैंने हैंड रिटन बनाए हुए हैं आईपैड पे, मेरी खुद की राइटिंग है। तो सबसे पहला काम होगा आपका कि भाई हमने डेफिनेशन लिखी, Chemical Reaction उसकी डेफिनेशन ही है, केमिकल इक्वेशन उसकी डेफिनेशन, उसका एग्जाम्पल, बैलेंस का मतलब क्या होता है, हमने कुछ लल्लू प्रॉब्लम डाली है। हम किसी भी चीज को ना क्वेश्चन नहीं बोलते, हम बोलते हैं लल्लू प्रॉब्लम, क्योंकि हमारे लिए सारी प्रॉब्लम लल्लू होती है। इस माइंडसेट से हम प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, बहुत अच्छे से सॉल्व हो जाएगी, आसान से सॉल्व हो जाएगी। ये माइंडसेट का खेल है सारा। तो हमने लल्लू प्रॉब्लम कुछ डाली यहाँ पे, ठीक है। इस तरह से नोट्स बनते हैं। आप जितने भी नोट्स हैं वो यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हो। सारे लिंक मैंने दे रखे हैं, इस वीडियो का लिंक भी मैं आपको नीचे दूंगा, सारे नोट्स मैं आपको नीचे दे दूंगा। ड्राइव का लिंक है, सीधा जाओगे यहाँ पे, जाने के बाद यहाँ से ये आपको बटन दिख रहा होगा डाउनलोड का, इस पर डाउनलोड करोगे, सारे आपके मोबाइल में आ जाएंगे या फिर लैपटॉप में आ जाएंगे। इनको अपने साथ में रखो कि भाई मैं खुद भी नोट्स बना रहा हूँ और साथ में मैंने शोभित भैया के नोट्स भी रख लिए रेफर करने के लिए। फील समझ में आ गई? इसी तरह से आपके Social Science के सारे नोट्स हैं। आप Power Sharing के जैसे अगर मैं नोट्स खोलूं तो ये मेरे हैंड रिटन नोट्स हैं आईपैड पे बनाए हुए, बहुत सुंदर, ठीक है। शुरू में मैंने ऐसे फ्लो चार्ट बना रखा आईपैड पे, फिर उसके बाद मैंने हाथ से लिख रखा है, बच्चे बहुत यूज करते हैं। के क्यूब बी का मतलब होता है कुछ काम की बात। हम इंग्लिश में लिखते हैं ना एन ओ टी ई नोट, उसको हम नहीं लिखते, हम लिखते हैं के क्यूब बी, कुछ काम की बात। तो इस तरह से अपना होता है। ये सब चीजें आप यूज कर सकते हो। इस साल भी मैं नए बना रहा हूँ आप सभी के लिए और बहुत प्यारे बना रहा हूँ। फॉर द टाइम बीइंग, जब तक हम नहीं ला रहे हैं जब तक आप इनको यूज कर सकते हो। बाकी आप चैनल पे बने रहोगे तो आपको पता ही चल जाएगा कब आ रहे हैं नोट्स। ये सारे इस तरह से आपको पूरे नोट्स के लिंक नीचे मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो पहला काम हो गया हमारा, थ्योरी हमने पढ़ ली, हमने नोट्स पढ़ लिए, नोट्स अपने आप बना लिए। फिर हमें करना है रिवीजन। रिवीजन करने का मैं आपका एक बहुत बड़ा मिथ अभी ब्रेक करने जा रहा हूं, तो ध्यान से सुनना। आप गलत रिवीजन कर रहे हो आज तक, आपको बिल्कुल अलग तरीके से करनी है। कैसे करनी है मैं आपको बताता हूं। देखो, रिवीजन का मतलब हम क्या समझते हैं? रिवीजन का मतलब होता है भैया कि हमने क्या करा, नोट सामने रख लिए और नोट सामने रख के हमने उनको एक एक बार ऊपर से पढ़ना शुरू कर दिया। हाँ इसका मतलब ये होता है, इसका मतलब ये होता है, इसका मतलब ये होता है। गलत तरीका है, ऐसे कभी आप चीज याद नहीं रख पाओगे। हम चीजें जब याद रख पाते हैं जब हम उसको अपने माइंड से रिट्रीव करते हैं, ठीक है। यूट्यूब पे हमने सबसे पहले ये चीज डिस्कस करी थी, अब बाकी लोग इसको बता रहे होते हैं। जब हम चीजों को रिट्रीव करते हैं, मतलब कि जब हमने नोट्स बना लिए, ठीक है, अब हमने उसको रख दिया, अब हम सुबह उठे, सुबह उठने के बाद हमने बिना देखे अपने माइंड में से रिट्रीव करने की कोशिश करी, माइंड में से निकालने की कोशिश करी कि हमने क्या पढ़ा था। सबसे पहले हमने पढ़ा था केमिकल इक्वेशन, केमिकल इक्वेशन की ये, ये वाली डेफिनेशन थी। फिर हमने केमिकल इक्वेशन, Chemical Reaction पढ़ा, फिर हमने केमिकल इक्वेशन से रिलेटेड एक क्वेश्चन करा, फिर हमने बैलेंस केमिकल इक्वेशन पढ़ा। इस तरह से हम क्या कर रहे हैं, दिमाग में से रिट्रीव कर रहे हैं चीज़ों को। जब हम चीज़ों को रिट्रीव करेंगे ना, तब वो दिमाग में ज़्यादा देर तक रहती है। एक बार ट्राई करके देखना, ये बेस्ट तरीका है रिवीजन करने का, इससे आपको बहुत फायदा मिलेगा। तो आपका जो रिवीजन का बेस्ट तरीका है वो मैंने आपको बता दिया कि आपको नोट्स को इस तरह से रिवाइज करना है। फिर आप एनसीईआरटी के क्वेश्चंस हैं उनको प्रैक्टिस कर सकते हो अपने रिवीजन के लिए। फिर कुछ Question Banks आते हैं जो आप यूज कर सकते हो। मैं ओसवाल बुक्स के काफी प्रेफर करता हूं, उनके बहुत अच्छे हैं, आप उनको खरीद सकते हो जब आपका एक बार थ्योरी अच्छे से हो जाए तो। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो उनसे क्या होगा, आपकी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हो रही होगी। जितनी आप ज्यादा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे, आपने थ्योरी कंप्लीट कर ली, अब आपको क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है, उसके लिए आप Question Banks यूज कर सकते हो। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? अब हम आगे बढ़ते हैं अगले सब्जेक्ट की ओर। अगला सब्जेक्ट है हमारा Social Science. Social Science में जो मैंने चीजें बताई वही रहेंगी। आपको थ्योरी पढ़नी है, थ्योरी आप वीडियो लेक्चर कहीं से भी देख सकते हो, स्कूल के टीचर से पढ़ सकते हो। आपको नोट्स बनाने हैं, नोट्स वगैरह सब मैंने प्रोवाइड कर रखे हैं, आप अपने आप बनाओ, साथ में मेरे रेफर करो। फिर आपको मैंने रिवीजन के लिए बता दिया, रिवीजन के लिए आपको जितने भी एनसीईआरटी के क्वेश्चंस हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन स्टार मार्क करोगे आप बार बार, उनको रिवाइज करो, ठीक है। तो इस तरह से हमारी रिवीजन हो गई। अब Social Science में एक चीज जो होती है वो ये होती है कि आपके ना जो एनसीईआरटी होती है उसकी लाइन में से, बीच में से क्वेश्चन उठ के आ जाता है। एनसीईआरटी की लाइन के बीच में से क्वेश्चन उठ के आ सकता है, इसलिए आपको ना एनसीईआरटी रीड करनी पड़ेगी। यहाँ पे भारी चीज लग रही है, अरे आराम आराम से करना, पूरा साल है हमारे पास, आराम आराम से हम रीड करेंगे और साथ साथ में हम अपने आप क्वेश्चंस फ्रेम करेंगे एनसीईआरटी के ऊपर छत पे। ये क्या बोला मैंने, मैं आपको बताता हूँ। ये भी मैंने बच्चों को करके दे रखा है, पर मैं चाहता हूं कि आप खुद करो जिससे कि आप चीजों को सीखो, ठीक है। मैं आपको एग्जाम्पल बता देता हूं कि किस तरह से मैं बात कर रहा हूं आपको। एसएसटी की NCERT Booklet नाम की मैंने बच्चों को चीज दी थी कि भाई किसी के पास एनसीईआरटी पढ़ने का टाइम नहीं है, आखिरी टाइम पे, बिल्कुल बोर्ड के टाइम पे, तो मैंने ये दिया था। जैसे कि मान लो आपका Development चैप्टर है, ठीक है, आप लाइन बाय लाइन रीड कर रहे हो, लाइन बाय लाइन रीड करके आपको एक चीज इंपॉर्टेंट दिखी कि beside seeking more income one way or other people also seek think like things like equal treatment, freedom, security and respect. हमें कहा यार ये पॉइंट अच्छा है और बाकी इन्होंने ज्ञान फैल रखा है, पर मेन चीज ये है जो कि बहुत फोकस्ड है।
समझ में आ रही है? जब हम एनसीईआरटी पढ़ेंगे तो हमें ऐसी चीज लगती है कि इंपॉर्टेंट है, हम उसको अंडरलाइन करते हैं। अंडरलाइन करने के साथ साथ एक काम करो कि इससे रिलेटेड जो आपके दिमाग में कुछ क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है ना, उसको छत पे बना लो। What are some on material things people seek for, समझ में आ रही है मेरी बात कि और चीजें क्या करते हैं एक्सेप्ट मनी, मनी के अलावा क्या क्या चीजें लोग सीख करते हैं उसके बारे में आप बताओ। तो आपने यहाँ पे चीज अंडरलाइन करी, यहाँ पे आपने उसका क्वेश्चन फ्रेम करा, ठीक है। इस तरह से आपने हर एक, हर एक पेज के ऊपर, यहाँ इस पेज के ऊपर क्वेश्चन फ्रेम कर दिया, इस पेज के ऊपर क्वेश्चन फ्रेम कर दिया, है ना। यहाँ पे इस पेज में मेरे को बहुत सारे क्वेश्चन दिखे तो मैंने बहुत सारे क्वेश्चन फ्रेम कर दिए। इस तरह से हमने पूरे एनसीईआरटी जब भी हम चैप्टर पढ़ रहे हैं तो ऊपर छत पे क्वेश्चन फ्रेम करें। समझ में आ रही मेरी बात? इससे फायदा क्या होगा? फायदा मेरी जान ये होगा कि जब आप अब इसके बाद मान लो छह महीने बाद, सात महीने बाद, एक साल बाद इसका रिवीजन कर रहे होगे ना, अब आपको वापस पूरी पढ़ने की जरूरत नहीं है। अब आपको माइंड में से रिट्रीव करना है चीजों को। कनेक्शन हो रहा है कि भैया हमने Development चैप्टर उठाया, हमने क्या करा, नीचे नहीं पढ़ेंगे हम कुछ भी, हम सीधा जाएंगे क्वेश्चन पढ़ेंगे। What are some on material thing people seek for except money. अब हम सोचेंगे हमने क्या पढ़ा था, हमने क्या पढ़ा था, क्या पढ़ा था। अगर हमें आंसर याद आ गया मतलब हमारी अच्छी रिवीजन हो रही है। अगर नहीं याद आया तो हमने नीचे कर रखा, एक बार और याद कर लिया, एक बार और दिमाग में बिठा लिया। इस तरह से होता है। ये स्मार्ट तरीके होते हैं पढ़ने के, ठीक है। अभी तक हम हैं हार्ड वर्क करने वाले बच्चे, अब हमें स्मार्ट वर्क सोचना है कि भाई हमने एक बार मेहनत कर ली, फिर उसके बाद हम ज्यादा मेहनत ना कर रहे हो, हम उसके बाद स्मार्ट वर्क कर रहे हो कि भाई हमने पांच मिनट में फिर पूरी रिवीजन कर दी एनसीईआरटी की। ये होते हैं स्मार्ट बच्चे। हार्ड वर्क कौन कर रहा होता है? एक बार पढ़ी, फिर चार महीने बाद फिर भूल गए, फिर उठा के वापस पढ़ रहे हैं, फिर चार महीने बाद भूल गए, दो महीने बाद भूल गए, फिर पढ़ रहे हैं, फिर एक महीने बाद पढ़ रहे हैं, फिर बोर्ड के पिछले दिन पढ़ रहे हैं। इतना टाइम है क्या हमारे पास? मजे नहीं करने के टेंथ में। समझ में आ रही है मेरी बात? तो ये होता है स्मार्ट वर्क। ये हमें एसएसटी में करना होगा। आपको मैं इसका भी लिंक नीचे दे दूंगा कि आप इसको एज अ रेफरेंस ले लो कि आपको समझ में आ जाए कैसे आपको बनानी है एनसीईआरटी के ऊपर हेडिंग कर करके। अब मैं बात करूं आपकी मैथ्स में, भैया क्या आरडी शर्मा करनी है? कर लोगे तो अच्छा होगा। क्या होता है ना, मैं आपको बताता हूं। देखो मैथ्स में आपका सबसे बड़ी चीज जो है वो है प्रैक्टिस। अलग अलग टाइप के सवालों की प्रैक्टिस आपको करनी पड़ेगी, क्योंकि सवाल थोड़े से घूम के आ जाते हैं। अब डायरेक्टली एनसीईआरटी से सवाल आते हैं, पर कुछ सवाल हैं जो घूम के भी आते हैं, जिससे आप एक अच्छा स्कोर लेके आ रहे होगे। जो टाई ब्रेकर सवाल कहते हैं ना उन्हें कि भाई इससे तो बहुत अच्छे नंबर आ रहे होंगे, ये होता है। तो हमारा काम क्या होगा मैं आपको बताता हूं कि आपने थ्योरी कहीं से पढ़ ली लेक्चर से, आपने साथ साथ में नोट्स भी बना लिए। अब सबसे बड़ा काम जो है ना मैथ्स में वो है रिवीजन का। तो रिवीजन के लिए सबसे पहला काम है आपका कि आप एनसीईआरटी अच्छे से सॉल्व कर रहे होगे, एनसीईआरटी की जितनी भी एक्सरसाइज है वो आप सॉल्व कर रहे होगे। आप क्या करो ना कि जो जो थोड़े बड़े बड़े चैप्टर्स हैं, थोड़े इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं, जैसे कि ट्रिगोनोमेट्री बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम्स बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। आप जैसे जैसे चैप्टर करोगे, ट्रायंगल्स एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है, तो आप जैसे जैसे चैप्टर्स कर रहे होगे ना आपको पता चल जाएगा कौन कौन से ऐसे चैप्टर हैं जो थोड़े से भारी है और जहां से ना घूम के सवाल आ सकते हैं। सिर्फ उन उन चैप्टर्स की आप आरडी शर्मा कर लो।
उठा रहे हो तो पूरी करना, ठीक है, दम लगा देना पूरा कि भाई मैंने एज अ चैलेंज इसको उठाया है, दस दिन लगे, बीस दिन लगे, एक, एक महीने लगे, बहुत टाइम है हमारे पास, पर मैं पूरी A to Z R D Sharma अपने हाथ से सॉल्व करूंगा। कहीं भी दिक्कत आएगी मैं सॉल्यूशन देखूंगा, कहीं भी दिक्कत आएगी मैं टीचर से पूछूंगा, कहीं भी दिक्कत आएगी मैं वीडियो लेक्चर देखूंगा। जो भारी चैप्टर्स हैं उनके आपने आर डी शर्मा कर लेना तो आपको बहुत अच्छा हो जाएगा। ये आ, क्या कहते हैं, मैं ये कहूंगा कि ऑप्शनल है। आपने अगर एनसीईआरटी भी कर ली बहुत अच्छी बात है। एनसीईआरटी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, इसके बारे में मैं बताऊंगा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैंने चैनल पे दे रखे हैं, उसका लिंक भी मैं नीचे दे दूंगा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का मतलब क्या होता है मैं आपको बताता हूँ, देखो जल्दी से। भाई मान लो 2015 में एक पेपर आया बच्चों का, ठीक है, फिर उसके बाद 2016 में पेपर आया बच्चों का, फिर उसके बाद 2017 में एग्जाम हुए बोर्ड के, उसका पेपर आया, ऐसे ही लेके लेके आगे तक आए। हमने एक चीज ऑब्जर्व करी है कि यार जो 2016 का पेपर था ना, उसमें से कुछ क्वेश्चंस डायरेक्टली उठ के 2015 से आए हुए थे। 2017 का जो पेपर था ना, उसमें से कुछ क्वेश्चंस डायरेक्टली उठ के 16 और 15 में से आए हुए थे। 2018 का जो पेपर था ना, उसमें से कुछ क्वेश्चंस डायरेक्टली 17 के, 16 के, 15 के उठ के आए हुए थे। तो मतलब कि जब हम अब 2024 में एग्जाम दे रहे होंगे तो पिछले जितने भी साल गए हैं उनके कुछ क्वेश्चंस हम रिपीट मान सकते हैं। समझ में आ रही है मेरी बात? तो इसलिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट रहते हैं। आपको सारे के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मैं चैनल पे प्रोवाइड कर रखे हैं, उसका लिंक मैं नीचे दे दूंगा, तो आप चैप्टर के साथ साथ उनको भी एक बार पढ़ सकते हो कि भाई ये चीज है जो सीबीएसई ज्यादा पूछती है, सीबीएसई का ज्यादा मूड इस चीज में होता है, वो आप रिवीजन कर लिया। और आखिरी टाइम पे जब हम बोर्ड दे रहे होंगे उस समय मेरे साथ आप होगे, तब मैं आपको और क्वेश्चन दूंगा प्रैक्टिस करने के लिए जो कि प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं, तब आप और अच्छी महारत कर लोगे। ये होता है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। तो मैथ्स के लिए मेन चीज है आपकी कि आप जितनी प्रैक्टिस करोगे उतना अच्छा है। अगर रिफ्रेशर बुक उठा रहे हो मैथ्स में तो एक चैप्टर उठा के उसको पूरा करना, आधे में मत छोड़ना, आधा काम हमें नहीं करना। जब हम पूरा करेंगे ना तब कॉन्फिडेंस आएगा हमारे अंदर, ठीक है। अगर हम ट्वेल्थ में इलेवंथ में साइंस लेने वाले हैं तो ट्रिग्नोमेट्री की तो मैं कहूंगा बिल्कुल ही आप अच्छे से आर डी शर्मा कर लेना, क्योंकि ट्रिग्नोमेट्री पूरी की पूरी ग्यारहवीं बारहवीं में आने वाली है, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं। आपके लैंग्वेज सब्जेक्ट, लैंग्वेज सब्जेक्ट कुछ भारी चीज नहीं है यार, आप आराम से अपने स्कूल के साथ साथ इसको पढ़ते रहो, ठीक है। जैसे जैसे आपको स्कूल के टीचर पढ़ा रहे हैं वैसे पढ़ते रहो। हिंदी इंग्लिश जो है आपकी, इससे बाहर कुछ नहीं पढ़ना, ठीक है। आखिरी के बच्चे एक महीने में पढ़ के इंग्लिश हिंदी निकाल लेते हैं, इतना कोई बड़ी चीज़ नहीं है। पर यह है कि अगर हम अभी से थोड़ा थोड़ा कंसिस्टेंट रह के टीचर जो पढ़ा रही है उसको ध्यान से सुन लिया क्लास में, इतना भी बहुत है, ठीक है। टीचर जो पढ़ा रहा है उसको सुन लिया, टीचर जो क्वेश्चन लिखवा रहा है वो हमने लिख लिए, लास्ट में हम जाके कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लेंगे और इंग्लिश हिंदी निकल जाता है, वो इतनी बड़ी टेंशन नहीं है। अब आते हैं कुछ प्रो टिप्स जो मेरे को आप सभी के साथ डिस्कस करनी है। पहली, भैया कितने घंटे पढ़ना है? अगर आप अभी से कंसिस्टेंट रहोगे, मैं आपको चीज बताता हूँ, बच्चे तो आखिरी के एक दो महीने में पढ़ के बहुत अच्छा स्कोर कर लेते हैं, पर उसमें एक दो महीने में ना वो बारह बारह घंटे तेरह तेरह घंटे पढ़ते हैं दिन के।
इतना हमें लोड नहीं लेना। हम अभी से अगर दो से तीन घंटे अच्छे से पढ़ लें तो बहुत है, ठीक है भाई। उस समय हमने इतना प्रेशर ले लिया, उससे बढ़िया तो उस समय कुछ और हो जाए, भाई भगवान ना करे भाई हमारे को चोट लग जाए, हमारे बीमार हो गए, फिर हम कैसे बारह तेरह घंटे की पढ़ाई करेंगे। तो इसलिए हम प्रिकॉशन लेके अभी से ही दो दो तीन तीन घंटे की अच्छे अच्छे से पढ़ाई करें। जो हमें पढ़ाया जा रहा है वो हमने पढ़ लिया, थ्योरी हमने रिवाइज कर ली, नोट्स हमने बना लिए अच्छे से, उनको हम रेगुलरली रिवाइज कर रहे हैं, कुछ कुछ हमने Question Banks लगा लिए, ये हमारा काम रहे। समझ में आ रही है मेरी बात? तो हमने दो तीन घंटे की पढ़ाई कर ली, बहुत है, फिर उसके बाद इंजॉय भी तो करना है। भैया कौन सी गाइड रिफ्रेशर करें? कोई नहीं, कोई बुक मत उठाना। मैंने जब बीच बीच में एक दो नाम लिए हैं बस वो, उसके अलावा कुछ मत उठाना। सारी बुक्स बहुत अच्छी हैं, सारी बुक्स बहुत बढ़िया हैं, पर हमारे पास इतना टाइम नहीं है यार कि हम सारी कर पाएं। आपको आर डी शर्मा उठानी है, आप आर डी शर्मा उठा सकते हो मैथ्स के लिए, ठीक है। एनसीईआरटी अगर आपसे पढ़ी नहीं जा रही है तो कुछ एनसीईआरटी की आसान भाषा वाली गाइड आती है, वो आप यूज कर सकते हो, पर ज्यादा मत उठाना यार। मैंने बहुत सारी बुक्स ले रखी थी, कुछ काम नहीं आई थी। आप एनसीईआरटी पे स्टिक रहोगे, एनसीईआरटी अच्छे से रीड करोगे, साइंस एसएसटी में बहुत है उतना, मैथ्स में आपको थोड़ी बहुत प्रैक्टिस करनी होती है बस, ठीक है जी। तो ज़्यादा पैसे हमें खर्च नहीं करने, सब चीज़ फ्री में अवेलेबल होती है। मैं आपको दूंगा ना, मैं मैं कब खड़ा हूँ, मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देता हूँ, मैं नोट्स देता हूँ, सब चीज़ देता हूँ मैं चैनल पे, आपको भी दूंगा। कोचिंग भैया लेनी जरूरी है क्या? देखो कोचिंग का मतलब सिर्फ ये होता है कि आपको कंसिस्टेंसी प्रोवाइड करे, वो आपके रेगुलरली टेस्ट लेते रहे, टेस्ट कभी मत छोड़ना पूरे साल में। एक बात अभी से मेरी सुन लो दिमाग में, टेस्ट कभी नहीं स्किप करने हैं, टेस्ट सारे देने हैं हमें, चाहे हमारी प्रिपरेशन हो ना हो। ये हमें एक कॉन्फिडेंस बूस्टर की तरह काम करता है, और नहीं अगर कॉन्फिडेंस बढ़ रहा है तो हमें एक आग की तरह काम करता है कि यार अच्छा नहीं जा रहा है और अच्छी तरह पढ़ना है। तो कोचिंग सिर्फ इसलिए होती है, अगर आपके पास नहीं है पैसा कोई दिक्कत नहीं है, यूट्यूब पे सब पढ़ा है, तुम्हारा भैया खड़ा है सब पढ़ाएगा, आपको टेंशन नहीं लेनी, ठीक है। अगर आप जा रहे हो कोचिंग बहुत बढ़िया बात है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे अगर मैं बात करूं आपके सीनियर्स, मैंने आपको बताया था यहाँ पे कि एक ये जो चैनल पे सीनियर्स के मैंने रिव्यू ले रखे हैं, ये जो आपके इस साल बच्चे एग्जाम दे रहे हैं, तो ये सारे ना एक बार चैनल पे जाके ना खगोलना, बहुत वीडियोस पड़ी हैं, सारी बहुत इंपॉर्टेंट है, कोई फालतू कंटेंट नहीं है हमारे पूरे चैनल पे, ज्यादा वीडियो नहीं बनाते हम, हम महीने की एक वीडियो बनाते हैं और ऐसी बनाते हैं लोगों की सौ के बराबर होती है। तो इसलिए मेरा ये सजेशन रहेगा कि जितनी भी चीजें हैं वो सारी आप एक बार जाके चैनल पे देखो, है ना। हर एक की स्ट्रेटेजी, Social Science की स्ट्रेटेजी, पेपर प्रेजेंटेशन, हमारा सिलेबस कैसे कवर करें, इतना सारा सिलेबस है भैया कैसे करें, 10th में कैसे हमें पढ़ना होता है, क्या हमें टिप्स और चाहिए होंगी जो इस वीडियो के अलावा होंगी, ये सारी चीजें जो हैं हम चैनल पे दे रखी हैं। टॉपर्स के इंटरव्यू यहाँ पे पड़े हैं, रैंक टू जो हमारे चैनल से आई थी उस बच्ची का इंटरव्यू उसमें पड़ा हुआ है, वो आप जाके देख सकते हो। मैं आपको जल्दी से दिखाता हूँ कहाँ पे है वो। रैंक टू हमारे चैनल से आई थी सीबीएसई ऑल इंडिया, तो आप इसका इंटरव्यू देख सकते हो, आपको पता चलेगा कि यार टॉपर्स किस तरह से पढ़ते हैं, क्या क्या चीजें हमें ध्यान रखनी है, ठीक है। आपके भी स्कूल में आऊंगा मैं जब आपका पेपर होगा। अगली बात अगर हम करें वो है मजे।
दसवीं क्लास में बिल्कुल लोड नहीं लेना है, जितनी पिकनिक जा रही है सारी पिकनिक में जाना है, जितने भी पार्टीज हो रही है सारी पार्टीज में जाना है, जितने गेम खेल सकते हो सारे गेम खेलने हैं, फुल मजे होने चाहिए दसवीं क्लास में, ठीक है। बिल्कुल भाई की तरह बोल रहा हूं मैं आप सभी को। क्यों क्यों बोल रहा हूं मैं आपको बताता हूं। जब हम पढ़ाई कर रहे होंगे, जब हम पढ़ाई करेंगे, भाई दिन के दो तीन घंटे हम पढ़ाई के निकाल रहे हैं, उसमें हम फुल डेडिकेशन से पढ़ाई करेंगे, डेडिकेशन डेडिकेशन से पढ़ाई करेंगे। पर जब हम मजे कर रहे होंगे ना तो फुल मजे करेंगे। खेलने जाना है, क्रिकेट खेलना है, खूब खेलेंगे भाई, हमें वीडियो गेम खेलना है खूब खेलेंगे भाई, हमें बाहर जाके घूमना है दोस्तों के साथ खूब घूमेंगे, पिकनिक जाना है जाएंगे। क्योंकि इसके बाद जो है ना लाइफ थोड़ी सी बहुत भारी हो जाती है ग्यारहवीं बारहवीं में, तो इसलिए जितने मजे करने हैं ना मेरी जान अभी कर लेना। बहुत मेमोरेबल क्लास होने वाली है दसवीं, मैं आपके साथ रहूंगा पूरी इस जर्नी में। आपसे बस ये आ, क्या कहते हैं गुजारिश रहेगी कि मेरे साथ आप बने रहो। तब तक के लिए वही पढ़ना है, फोड़ना है, कहर मचा देना है और आग लगा देनी है। ये जो डायलॉग है मैं हर वीडियो के बाद में बोलता हूं, आपको बहुत सारी वीडियोस में ये चीज मिलेगी। जाओ अब पढ़ो, फोड़ो, कहर मचाओ, आग लगाओ। मिलते हैं अगली ही एक प्यारी सी वीडियो में आप सभी के साथ। बाय, टेक केयर। जाओ चलो अब पढ़ लो, पढ़ लो, बाय। नई क्लास मुबारक हो, जाओ पढ़ लो, बाय।